हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बढ़िया होंगे और आप लोग एग्जाम की प्रिपरेशन और बढ़िया तरीके से चल ही रहे होंगे। तो आज मैं बताने वाला हूं class12th history का vvi important question। अगर आपको ये वीडियो अच्छा थोड़ा भी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला, पहला क्वेश्चन है, नवरत्न किसके दरबार में थे? तो नवरत्न जो थे ये किसके दरबार में थे? तो ये थे अकबर के दरबार में। किसके दरबार में? अकबर के दरबार में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अकबर। अकबर जो थे इन्होंने अपने दरबार में नौ रत्न रखे थे, मतलब नौ लोगों को रखे थे और उन्हों, उन्हीं का नाम दिया था नौ नवरत्न। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लक्ष्मीबाई के गोद लिए पुत्र का नाम क्या था? तो लक्ष्मीबाई ने जिस पुत्र को गोद लिया था, मतलब उनका पुत्र नहीं था, उन्होंने गोद लिया था, उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था Damodar Rao. Option number C, Damodar Rao Lakshmibai के पुत्र गोद लिए पुत्र का नाम था। उसके बाद तीसरा नंबर क्वेश्चन है, विक्रमा, विक्रमादित्य की उपाधि किस सम्राट ने ग्रहण की थी? तो विक्रमादित्य की उपाधि किस सम्राट ने ग्रहण की थी? तो ये की थी चंद्रगुप्त सेकंड ने विक्रमादित्य की उपाधि ग्रहण की थी। ऑप्शन नंबर हो जाएगा Chandragupta second, option number B. चौथा क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप की पहली सभ्यता का विकास कहाँ हुआ? तो भारतीय उपमहाद्वीप की पहली सभ्यता का विकास कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था सिंधु के मैदान में। ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, सिंधु के मैदान में। उसके बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन है, हड़प्पा की बस्तियों की खुदाई की। तो हड़प्पा की बस्तियों की खुदाई किसने की थी? तो ये की किया था, किसने किया था? ये किया था सर जॉन मार्शल ने और, और इसके साथ किसने किया था? तो ये किया था मार्टिमर हीलर ने। किसने किया था? मार्टिमर हीलर ने। इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ए भी हो जाएगा इसका ऑप्शन और सी भी हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा डी, ए और सी दोनों। उसके बाद छः नंबर क्वेश्चन है, मुद्राक्ष किसकी रचना है? तो मुद्राक्ष जो है ना, मुद्राक्ष, मुद्राक्ष सॉरी मुद्रा राक्षस किसकी रचना है? तो ये रचना है विशाखा दत्त की। किसकी? तो विशाख दत्त की। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। विशाख दत्त जो थे इन्होंने किसकी रचना की थी? तो इन्होंने की थी मुद्रा राक्षस की रचना। ठीक है, उसके बाद वेदों की संख्या कितनी है? तो आप लोगों को पता है कि वेद की संख्या चार है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, वेद की संख्या कितनी है? तो वेद की संख्या चार है। आठवां क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन है, अशोक किस वंश का शासक था? तो अशोक जो थे ये किस वंश के शासक थे? तो ये जो थे मौर्य वंश के शासक थे। किस वंश के थे? तो मौर्य वंश के शासक थे। अशोक मौर्य वंश के शासक थे। उसके बाद नौवां नंबर क्वेश्चन है, राजतरंगिणी के लेखक कौन है? किसके? तो राजतरंगिणी के लेखक, तो इसके लेखक कौन है? इसके लेखक है कलहन। कौन है? तो कलहन जो है राजतरंगिणी के लेखक है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, कलहन। दसवां क्वेश्चन है, पतंजलि के महाभाष्य से हमें जानकारी मिलती है। तो पतंजलि के जो महाभाष्य है उससे हमें क्या जानकारी मिलती है, किसके बारे में जानकारी मिलती है? तो उसके पतंजलि के महाभाष्य से हमें जानकारी मिल, मिलती है प्राक मौर्य काल की। किसके? तो प्राक मौर्य काल की जानकारी मिलती है पतंजलि के महाभाष्य से। ठीक है, उसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, पंच चिन्ह वाले सिक्के बने होते हैं। तो पंच चिन्ह वाले जो सिक्के होते हैं ना वो किस चीज़ के बने होते हैं, ये बस बताना है आपको। तो वो जो है चांदी के भी बने होते हैं और तांबे के भी बने होते हैं। किसके? चांदी के भी और तांबे के भी। ऐसे याद रखें कि सोने के वाले थोड़ा महंगा होते हैं तो, तो बन नहीं सकते, तो किसके बनेंगे? चांदी और तांबे के ना बनेंगे, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा डी, चांदी और तांबे के। ऑप्शन हो जाएगा डी, बी और सी दोनों। उसके बाद महाभारत की रचना किस भाषा में हुई? तो हमारा सबसे पुराना भाषा कौन सी है? सबसे पुरानी भाषा तो वो है संस्कृत। तो महाभारत सबसे पहले की है, तो महाभारत की रचना किसने, किस भाषा में हुई होगी? तो संस्कृत में हुई थी। महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? तो संस्कृत में हुई थी। उसके बाद महाभारत में गंगा पुत्र के नाम से किसे जाना जाता है? तो महाभारत में तो गंगा पुत्र के नाम से पता है एक ही को जाना जाता है, भीष्म पितामह को, यानी भीष्म को हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? भीष्म। उसके बाद इकतालीस चौदह सॉरी चौदह नंबर क्वेश्चन है, महर्षि व्यास द्वारा उत्पन्न संतान थी। तो महर्षि व्यास जो थे उनके द्वारा जो उत्पन्न संतान थी वो कौन कौन सी, कौन कौन थी, कौन कौन थे? तो वो थे पांडु भी थे, विदुर भी थे और धृतराष्ट्र भी थे। पांडु, विदुर और धृतराष्ट्र, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी, ये सभी थे। उसके बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम किस वर्ण का उल्लेख मिलता है? तो ऋग्वेद में के पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम मतलब सबसे पहले किस वर्ण का उल्लेख मिलता है? तो किस वर्ण का उल्लेख मिलता है? तो शूद्र का मिलता है। किसका? शूद्र का मिलता है, याद रखिएगा शूद्र का। ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी। सोलह नंबर क्वेश्चन है, त्रिपिटक साहित्य है। तो त्रिपिटक साहित्य जो है यह किसका है? यह है बौद्ध धर्म का साहित्य। किसका साहित्य है त्रिपिटक साहित्य? तो यह बौद्ध धर्म का साहित्य। उसके बाद ये त्रिपिटक साहित्य जो है तो क्या होता है, ये दो नंबर के क्वेश्चन आएंगे, तो इसलिए ये इस क्या होता है इसका डिफिनेशन भी याद रखिएगा, परिभाषा भी आप लोग याद रखिएगा त्रिपिटक साहित्य का। उसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन है, हीनयान और महायान संप्रदाय किस धर्म से संबंधित है? तो हीनयान और महायान जो धर्म है ये किस संप्रदाय है, ये किस धर्म से संबंधित है, ये बस बताना है क्या। तो हीनयान और महायान तो ये जो है ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। किस धर्म से? बौद्ध धर्म से। अठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित विद्वानों में से कौन सा सर्वप्रथम भारत आया था? ये चार नाम ऑप्शन दिए, चार नाम दिए, इसमें से बताना है कि कौन सा विद्वान जो था सबसे पहले सर्वप्रथम भारत आया था। सबसे पहले कौन आया था? वो था हो जाएगा फहान। कौन? तो फहान, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महात्मा बुद्ध को महापरि महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ। तो महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण प्राप्त कहाँ से हुआ था? तो ये कहाँ से हुआ था? कुशीनगर से हुआ था। कहाँ से? तो कुशीनगर से। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, कुशीनगर से। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महावीर का का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर का जन्म अब कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था कुंडलवन वैशाली में। कभी कभी ऑप्शन में ऐसे भी रहेगा, सिर्फ वैशाली दिया रहेगा या फिर कुंडलवन दिया रहेगा, जो भी रहे आपको याद रखना है महावीर जी का जन्म हुआ था कुंडलवन और जो किया वैशाली में। ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो बुद्ध के बचपन का क्या नाम था? तो बुद्ध के बचपन का क्या नाम था? तो उनका नाम था सिद्धार्थ। बुद्ध के बचपन का क्या नाम था? सिद्धार्थ था। उसके बाद 22 नंबर क्वेश्चन है, जैन धर्मों के चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? तो जैन धर्म जो है उसके चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? तो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? तो महावीर स्वामी जो थे ये जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ई बबूता किस देश के निवासी निवासी था? तो इब्न बबूता जो था ये किस देश का निवासी था? तो ये जो था मोरक्को का निवासी था। किस देश का? तो मोरक्को का। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, मोरक्को। उसके बाद चौबीस नंबर क्वेश्चन है, भारत की जिन तीन भाषाओं के ग्रंथों के अरबी भाषा में हुए अनुवादों में अलुब्रीन परिचित था वह क्या थे? क्या क्वेश्चन है? भारत की तीन भाषाएं बताना है जिसमें भाषा की ग्रंथ बताना के ग्रंथों के अरबी भाषा में अनुवाद में अलुब्रीन अलुब्रीन परिचित थे, ये बताना है आपको। ये कौन कौन सी भाषा थी? तो वो भाषा थी संस्कृत, पाली और प्राकृत। कौन सी थी? तो संस्कृत, पाली तथा प्राकृत। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इब्न बतूता की भारत यात्रा को जिस शताब्दी से संबंधित माना जाता है वह कौन सी थी? तो इब्न बतूता जो था वह भारत यात्री था, ठीक है। उसके उसके बाद जिस शताब्दी से उसका संबंध माना जाता है वो शताब्दी बतानी है। तो कौन सी शताब्दी थी? तो वो थी चौदहवीं शताब्दी। देखिए ऑप्शन जो है ये कभी डी रह सकता है, बी रह सकता है, लेकिन आपको क्वेश्चन आंसर याद रखना है कि इसका जैसे होगा चौदहवीं। इब्न बतूता भारत यात्री को जिस शताब्दी से संबंधित माना जाता था वो शताब्दी थी चौदहवीं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, ये किताब उर रिहाल में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? किसमें? तो किताब उड़ उर्ल रिहाल ये जो है किताब है, इसमें किसका वृत्तांत मतलब किसका यात्रा, यात्रा वृत्तांत मतलब जो यात्रा यात्रा करते रहते हैं और उसके बारे में लिखते हैं उसी को कहते हैं यात्रा वृत्तांत। इसमें किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो इसमें मिलता है या इब्न बतूता का यात्रा वृत्तांत। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? इसी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यात्रियों का राजकुमार कहा गया है। तो यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया है? किसे? तो यात्रियों का राजकुमार कहा गया है तो ये कहा गया है हैन शोंग को। किसे? तो हैन शोंग को यात्रियों का राजकुमार कहा गया है। इसके बाद 28 नंबर क्वेश्चन है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया था? कहाँ? तो उत्तर भारत में। किसका? तो भक्ति आंदोलन का। क्या किया था? तो शुरू किया था। किसने? तो किस संत ने किया था? ये बस आपको बताना है कि उत्तर आंदोलन में जो भक्ति आंदोलन, उत्तर भारत में जो भक्ति आंदोलन शुरू हुई थी उसका आरंभ यानी कि शुरू किस संत ने किया था? तो किसने कहा किया था? तो ये किया था रामानंद जी ने। किसने? तो रामानंद ने। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, रामानंद।
उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जग जगन्नाथ शब्द का अर्थ क्या है? तो जगन्नाथ शब्द का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है संपूर्ण विश्व का विश्व का स्वामी। जगन्नाथ शब्द का क्या अर्थ है? तो सब होगा संपूर्ण विश्व का स्वामी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद तीस नंबर क्वेश्चन है, निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है? किसका? तो निजामुद्दीन औलिया का किस सूफी सिलसिले से संबंध था? किससे संबंध था? तो इनका संबंध था चिश्ती से। किससे? तो चिश्ती से, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, चिश्ती से। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, कबीर के शिष्य कौन थे? तो कबीर के शिष्य कौन थे? तो कौन थे कबीर के शिष्य? तो उनके शिष्य थे रामानंद। कौन थे कबीर के शिष्य? तो रामानंद कबीर के शिष्य थे। उसके बाद बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से मतलब चार ऑप्शन में से महिला रहस्यवादी संत थी। मतलब आपको बताना है कि तीनों में चारों में से कि महिला संत, महिला रहस्यवादी संत कौन थी? तो कौन थी महिला रहस्यवादी संत? वो थी रबिया। रबिया याद रखिएगा कि रहस्यवादी मतलब रबिया, ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, औरंगजेब का संबंध किस सूफी सिलसिले से था? किसका? तो औरंगजेब का संबंध किस सूफी सिलसिले से था? उसके बाद इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन हो जाएगा डी, नक्शबंद से। औरंगजेब का संबंध किस सूफी सिलसिले से था? तो नक्शबंद से औरंगजेब का सूफी संबंध था, ठीक है, सूफी सिलसिले से था। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, ढाई दिन की झोपड़ी का निर्माण किसने करवाया था? तो ढाई दिन के झोपड़ी का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था ऐबक ने। किसने? तो ढाई दिन का झोपड़ी का निर्माण किसने करवाया? तो ऐबक ने करवाया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा, विजयनगर की स्थापना के समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? विजयनगर की जब स्थापना हुई तो उस समय दिल्ली का सुल्तान कौन था ये बताना है। तो उस समय दिल्ली का सुल्तान था मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक किस समय दिल्ली का सुल्तान था? तो जब विजयनगर की स्थापना हो रही थी ना, उस समय कौन उसका सुल्तान था दिल्ली का? तो मोहम्मद बिन तुगलक, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विजयनगर पर शासन करने वाला प्रथम राजवंश कौन सा था? किस पर? तो विजयनगर पर। किस पर? विजयनगर पर शासन करने वाला प्रथम राजवंश कौन सा था? तो वो कौन सा था? वो था संगम वंश। कौन था? संगम वंश जो था ये विजयनगर पर सबसे पहले राज करने वाला राजवंश था। ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मान्यता अनुसार अमर शब्द का आविर्भाव संस्कृत जिस शब्द से हुआ है, किसका? तो मान्यता अनुसार अमर शब्द किस शब्द का? तो अमर शब्द का जो आविर्भाव संस्कृत से जिस शब्द का हुआ है वह कौन सा शब्द है? तो हो जाएगा समर। क्या हो जाएगा? समर। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या है? अड़तीस नंबर क्वेश्चन है हमारा, फारस के शासक द्वारा अब्दुल रजाक को कालीकाट जिस शताब्दी में भेजा गया वह थी। क्वेश्चन क्या है?
फारस, फारस के शासक द्वारा अब्दुल रजाक को काली का, काट जिस शताब्दी में भेजा गया था वह कौन सी शताब्दी थी ये बताना है। ठीक है, तो वो कौन सी शताब्दी थी? वो थी पंद्रहवीं शताब्दी। पंद्रहवीं शताब्दी में क्या हुआ था? तो फारस के शासक द्वारा अब्दुल रजाक को काली काट में भेजा गया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई थी? तो दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1206 में। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, 1206 में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई थी। उसके बाद चालीस नंबर क्वेश्चन है, किन शासक के दर-, दरबार में अष्टदिग्गज रहते थे? तो किस शासक के दरबार में अष्ट दिग्गज रहते थे? अभी हमने देखा था, पहला क्वेश्चन था नवरत्न किन के दरबार में थे? तो नवरत्न थे क्या कहते हैं अकबर के दरबार में। और बताना है कि अष्ट दिग्गज क्या, तो अष्ट दिग्गज किसके दरबार में थे? तो ये थे कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज थे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से यानी चार ऑप्शन में से कौन पुर्तगा-, पुर्तगाली यात्री कौन था? तो ये चार ऑप्शन में से बताना है कि कौन जो है पुर्तगाली यात्री है। तो ये जो एडुआर्डो बारबोसा है, उसका फ्लोरो नुनीज है, डोमिंगो पेइस है, ये जो तीनों है ये है पुर्तगाली यात्री, इसलिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। उसके बाद बयालीस नंबर क्वेश्चन है, अब अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो अकबरनामा नामा की रचना किसने की थी, किसका? तो अब अकबरनामा का। अकबरनामा का पहला वर्ड क्या है? अ। तो अकबर अकबरनामा क्या, ठीक है, इसकी रचना किसने की थी? इसकी रचना की थी अबुल फजल ने। अकबरनामा और अबुल फजल सेम ही सेम लग रहा है। अकबरनामा की रचना किसने की? अबुल फजल ने, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन भी भी आई है बयालीस नंबर। उसका तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, बाबर के स्मरणों को का मूलतः सही नाम ए भाषा ठीक है। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन हो जाएगा तुजक ए बाबरी ए तुर्की। क्या था क्वेश्चन? बाबर के स्मारकों का मूलतः सही नाम और सही भाषा ठीक क्या है? तो हो जाएगा तुजक ए बाबरी एवं तुर्की। देखिए ऐसे याद रखिए कि बाबर है तो बाबरी जिसमें ऑप्शन में होगा वही हो जाएगा ऑप्शन बाबरी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रबी फसल किस ऋतु में होती है? तो रबी फसल जो होती है किस ऋतु में होती है? ये कौन सी ऋतु में होती है? ये है बसंत ऋतु में होती है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, बसंत ऋतु में रबी फसल होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अकबर ने टोडरमल को दीवाने अशरफ कब नियुक्त किया? तो अकबर जो थे उन्होंने टोडरमल को दीवाने अशरफ में कब नियुक्त किया था? तो कब नियुक्त किया था? पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में अकबर ने टोडरमल को दीवाने अशरफ में नियुक्त किया था। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, किस ग्रंथ में बाबर से लेकर अकबर का काल तक का इतिहास मिलता है? क्या क्वेश्चन? किस ग्रंथ में बाबर से लेकर अकबर तक का इतिहास मिलता है? तो किसमें मिलता है? तो ये हो जाएगा अकबरनामा में। किसमें? तो अकबरनामा में बाबर से लेकर अकबर तक का ग्रंथ इतिहास मिलता है।
उसके बाद सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है हमारा, आईनी अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया? किसको? तो आईनी अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया? तो कितने भागों में बांटा गया? तो चार भागों में, एक दो तीन चार। आईनी अकबरी को कितने भागों में बांटा गया? भूमि तो एक बांटा गया चार भागों में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जहांगीर का शासनकाल क्या है? तो जहांगीर का शासनकाल क्या है? यह है 1605 से 1627 तक। जहांगीर का शासनकाल क्या है? तो यह हो जाएगा 1605 से 1627 तक जहांगीर का सोलह शासनकाल है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से अकबर किस पर अधिकार नहीं कर सका? ये सबको पता होना चाहिए कि किस पे अधिकार नहीं कर सका था। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन हो जाएगा मेवाड़ पे। मेवाड़ पे अकबर ने अधिकार नहीं कर सका था, ठीक है। उसके बाद पचास नंबर क्वेश्चन है, अकबर का संरक्षक कौन था? अकबर का संरक्षण कौन था? तो बैरम खान था। अकबर का संरक्षण बैरम खान था। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे कंप्लीट करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।